Welcome to our YouTube channel math solution. आज के इस वीडियो में हम लोग सरलीकरण के इस सवाल को सॉल्व करना सीखेंगे। यदि आप लोग bodmas सीख गए होंगे तो bodmas से रिलेटेड आपको कुछ इस तरीका से सरलीकरण का सवाल, जो कि simplification का सवाल दिया जाता है, उसको आप लोग कैसे चुटकियों में सॉल्व करें, आज की इस वीडियो में सीखने वाले हैं। यदि आप लोगों को बेसिक मैथ कमज़ोर है तो आप लोग इस वीडियो को बारीकी से ज़रूर देखें और बिना स्किप किए हुए पूरे वीडियो को ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आपको हर एक पॉइंट पर यहाँ पर आपको कहाँ दिक्कतें आ जाएगी, अगर आप स्किप करते हैं तो वो दिक्कतें दूर नहीं हो पाएगी, इसलिए आप लोग इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो को हम लोग शुरू कर लेते हैं। आज के इस प्रश्न में हम लोग को क्या करना, इस simplification के प्रश्न को बनाना है, जो कि bodmas का उपयोग करके हम लोग बनाएंगे। यदि आप लोग bodmas का वीडियो अभी तक नहीं देखे हैं तो पहले bodmas का वीडियो आप लोग जरूर देख ले, क्योंकि आपको अगर bodmas से रिलेटेड bodmas के बारे में जानकारी नहीं है तो आपको इस टाइप के प्रश्न जल्दी नहीं बन पाएंगे। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पर लिखा गया है कि दस पूर्णांक एक बटा दो माइनस दो पूर्णांक एक बटा तीन भागा है, फिर मंझली ब्रैकेट है तीन बटे चार माइनस एक बटा दो गुना, उसके बाद है छोटी ब्रैकेट दो बटा तीन माइनस एक बटा बारह। अब इसको क्या करना है, हमको सरल करना है यानी सॉल्व करना है। तो कैसे करेंगे, तो सबसे पहले हमको इसमें भी bodmas का ही रूल लेते हुए कहता है कि बी से ब्रैकेट होता है, वो भी ब्रैकेट में अगर वो रेखा कोष्टक है या उसके बाद छोटी कोष्टक है तो पहले उसका काम करिए, उसके बाद मंझली या बड़ी का। तो यहाँ पर छोटी कोष्टक है तो पहले हम लोग छोटी कोष्टक का करेंगे, उसके बाद मंझली कोष्टक और बाद में हम लोग बड़ी कोष्टक का करने वाले हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, हम लोग इसी को लिख देते हैं दस पूर्णांक एक बटा दो माइनस दो पूर्णांक एक बटा तीन भागा तीन बटे चार माइनस एक बटा दो। अब रही बात इस ब्रैकेट के अंदर क्या होगा, तो देखिए यहाँ ब्रैकेट के अंदर भिन्न के घटा है, भिन्न है उसी में घटा लग गया, इसलिए भिन्न का घटा हम लोग बोलेंगे, जो कि बचपन में हम लोग सीखते हैं। तो यहाँ पर क्या करेंगे, दोनों का एलसीएम लेंगे, तीन और बारह का एलसीएम बारह ही होगा। अब हमको क्या करना है, भिन्न का घटा सॉल्व कर लेना है। तो तीन चौके बारह, अब दो चौक आठ, आठ हो गया, माइनस बारह एकम बारह, एक एकम एक, यहाँ पर हो गया। अब इसको इस तरह बंद कर दे। फिर देखिए दूसरा करी है कि आपको क्या करना, फिर इसी तरह आगे बढ़ना है। अब इसको छोटा संक्षिप्त करते जाना है। तो यहाँ हो जाएगा दस पूर्णांक एक बटा दो माइनस दो पूर्णांक एक बटा तीन भागा तीन बटे चार माइनस एक बटा दो। अब गुना में है तो गुना लिख देंगे, आठ में से एक गया सात बटा बारह हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, ये भिन्न का गुना है, इसको सरल कर लेना है।
इसको आप तोड़ सकते हैं, इसको आप सरल रूप में भी लिख सकते हैं, सरल रूप में ही लिख लीजिए, दस दूना बीस एक इक्कीस, इक्कीस बटा दो। फिर है इसमें भी तीन दूना छः एक सात बटा तीन भागा है। अब क्या करना है, तीन बटे चार माइनस सात एकम सात बटा कितना चौबीस, इसका हमें क्या करना है, भिन्न का घटा बनाना है, तो जो कि अगले स्टेप में ही हम लोग करने वाले हैं। तो लिखेंगे इक्कीस बटा दो माइनस सात बटा तीन भागा, ये दोनों का जब एलसीएम लेंगे तो चौबीस ही आएगा, तो चार छक चौबीस, तीन छक अठारह माइनस सात, इतना हो गया। अब इसके आगे हम लोग क्या करेंगे, लिखेंगे इक्कीस बटा दो माइनस सात बटा तीन भागा, देखिए अठारह में से सात गया तो कितना बचेगा, ग्यारह बटा चौबीस। अब इसको हम लोग यहीं पर थोड़ा सा लिख लेते हैं, अच्छा रहेगा। तो देखिए यहाँ पर लिखेंगे इक्कीस बटा दो माइनस, अंदर ही अंदर क्या होगा, भिन्न का भाग होगा, तो लिखेंगे सात बटा तीन, भाग को गुना बनाएंगे और चौबीस ऊपर चला जाएगा और नीचे आ जाएगा ग्यारह। अब अगर कटता है तो काट लेंगे, अगर नहीं कटेगा तो हम लोग छोड़ देंगे। यहाँ पर कट रहा है तीन आठे चौबीस, तो हम लोग काट लेंगे, ठीक। देखिए यहाँ पर क्या करेंगे, सात आठे छप्पन हो, इसमें हो जाएगा इक्कीस बटा दो माइनस आठ सते छप्पन बटा कितना हो जाएगा ग्यारह। अब दोनों का हमें क्या करना है, एलसीएम ले लेना है। एलसीएम ले लेते हैं तो दो और ग्यारह का एलसीएम लेंगे तो कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा बाईस। अब दो ग्यारह बाईस, तो ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह दूना बाईस, एक तेईस, दो सौ इकतीस माइनस ग्यारह दूना छप्पन दूना कितना हो जाएगा, छः दूनी बारह, पंद्रह दस एक ग्यारह, यानी एक सौ बारह। अब हम लोग इससे इसको क्या करेंगे, घटा लेंगे। तो देखिए ग्यारह में से दो गया नौ हो जाएगा, उसके बाद यहाँ पर बारह में से ए, या दो में से एक गया एक हो जाएगा, ये कितना दो में से गया एक, एक सौ उन्नीस बटा क्या हो जाएगा बाईस। यही हमारा क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। इस तरह आप आसान तरीके से इस टाइप के प्रश्न को सॉल्व कर सकते हैं। इस पर मैं एक और प्रश्न बता देना चाहता हूं ताकि आपको इसमें जो भी सस्पिशन होगा वो सारा क्लियर हो जाएगा। देखिए दूसरा प्रश्न जो है सेम इसी प्रकार है, लेकिन ये आपको दिखने में लग रहा होगा छोटा है, लेकिन बहुत सारे लोगों को इस छोटे क्वेश्चन में भी दिक्कतें हो जाती है। तो आइए हम लोग इस छोटे से क्वेश्चन को भी देख लेते हैं। यहाँ पर है चौबीस बटा पैंतीस भागा एक बटा सात, फिर प्लस है पाँच बटा नौ और गुना चार बटा तीन। तो क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग भाग का काम कर लेंगे, लिखेंगे चौबीस बटा पैंतीस, भाग को जब क्या करेंगे सॉल्व करने के लिए गुना बनाते सात ऊपर चल जाएगा, एक नीचे आ जाएगा, फिर प्लस पाँच बटे नौ, जैसे है वैसे आप लोग लिख दीजिए। अब देखिए इसको कटता है काट दीजिए, सात पचे पैंतीस कट गया, ये हो गया चौबीस बटा पाँच प्लस पाँच बटे नौ। अब इस दोनों का क्या करना है, भिन्न का जोड़ आ गया है तो हम लोग क्या करना है, बीच में भिन्न का जोड़ बना लेना है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इसको भिन्न का जोड़ बनाते हैं। इसके लिए एलसीएम लेंगे, पाँच और नौ का एलसीएम हो जाएगा पैंतालीस, पैंतालीस लिख दिए हैं। अब इस पैंतालीस को हम लोग क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर पाँच से पाँच नमा पैंतालीस, तो चौबीस को नौ से गुना करेंगे तो चौबीस नमा कितना होगा, तो नौ चौक छत्तीस, नौ दूनी अठारह और अठारह तीन कितना हो जाएगा इक्कीस, दो सौ सोलह प्लस इधर कितना हो जाएगा नौ पचे पैंतालीस, तो पचे पच्चीस हो जाएगा। अब गुना है इधर, गुना चार बटा तीन दे दिया। अब क्या करना है, इसको सॉल्व कर लीजिए। तो दो सौ सोलह और पच्चीस को जोड़ लेते हैं, छः पाँच एक यानी ग्यारह, ग्यारह का एक बाकी एक और तीन एक चार दो, दो सौ इकतालीस बटा कितना पैंतालीस गुना चार बटे तीन। अब यहाँ से देखते हैं काट के कटता है, अगर कटेगा तो ठीक है, अन्यथा गुना कर दीजिए उसको। तो यहाँ पर देखिए ये किसी से कट ही नहीं रहा, इसको गुना कर दीजिए, चार एकम चार, चार चौक सोलह और उसके बाद चार दूनी आठ एक नौ, नौ सौ चौंसठ बटे क्या हो जाएगा तीन पचे पंद्रह, तीन चौक बारह एक तेरह, एक सौ पैंतीस, यही इसका क्या हो जाएगा तो सही उत्तर हो जाएगा। इस तरह आप आसान तरीके से इस टाइप के simplification के क्वेश्चन को बना सकते हैं। I hope कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। इसी तरह और भी वीडियो देखने के लिए आप हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए तो पहले इस वीडियो को लाइक जरूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।